वो कोरंज गाछ में बैठने वाला भूत है जो सिर्फ कथा कहानियों में दिखाई देता है, कोई देखा नहीं। यहाँ के नेताओं को भी आज तक यही समझ में आया है कि चुनाव में आना है तो ज़बरदस्त ज़बरदस्त टाइप से पैसा फेंको और पूरा वोट हासिल करो। राजनीति बदलने वाला है और सकारात्मक, विकासात्मक और रचनात्मक नीति निर्माण की राजनीति अब ramgarh विधानसभा में होगी। इसके लिए पूरा ramgarh विधानसभा मन बना रहा।
तो जोहार झारखंड, जय झारखंड। आप सबको एक बार फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel Jharkhand Vines number 1 में। तो जैसा कि आप लोगों को पता ही होगा कि ramgarh में अभी उपचुनाव होने वाला है 27 फरवरी को, जिसको लेकर बहुत सारे लोगों ने इसमें अपना पर्चा डाला हुआ है और उसमें हमारे ramgarh जिला के अंतर्गत मतलब हमारे संतोष भाई भी इसमें अपना नामांकन दर्ज करवाए हैं दादा। तो काफ़ी खुशी की बात है। और ये झारखंड पार्टी से मतलब इनका जो पार्टी है वो झारखंड पार्टी है और ये मतलब हम लोग के इधर आज आए हुए हैं गोला प्रखंड के अंतर्गत हमारे जो सरगड़ी पंचायत है वहाँ पे अपना जनसंपर्क अभियान चलाते हुए यहाँ पहुँचे हुए हैं। तो दादा से हम पहले एक सवाल पूछना चाहते हैं कि दादा, आप इस चुनाव के माहौल में जो आप इस बार न-, कदम रखे हुए हैं तो आपके मतलब आपको बहुत सारी कठिनाइयों का सामना करना पड़ सकता है, कहा कि आप पहली बार चुनाव के मैदान में उतरे हुए हैं, तो आपको जनता कैसे पसंद करेगी?
सबसे पहले आपके चैनल के सभी सब्सक्राइबर और फॉलोअर्स को मैं क्रांतिकारी हुल जोहार करता हूँ। सवाल बहुत लाजमी है कि हम लोग नए हैं और बहुत तरी अलग-अलग तरीके का चुनौती का सामना करना पड़ रहा है, लेकिन मेरी यह फितरत है कि मुझे चुनौतियाँ पसंद है और मुझे मुश्किल काम करना पसंद है। जब तक हमारे सामने कोई बड़ी चुनौती नहीं होती है तो फिर जीने का और काम करने का कोई मज़ा नहीं है। चुनौतियाँ हैं, राजनीति में चुनाव लड़ना भले मेरे लिए नया हो, लेकिन राजनीति मेरे लिए नया नहीं है। विगत 20 सालों से झारखंड में अलग-अलग मुद्दों के लिए संतोष कुमार महतो कोई नया चेहरा नहीं है, कोई नया नाम नहीं है। आप जेपीएससी आंदोलन की बात करें, आप जेएसएससी आंदोलन की बात करें, आप जैक आंदोलन की बात करें, आप रांची यूनिवर्सिटी, विनोबा भावे यूनिवर्सिटी में किसी भी तरीके के शैक्षणिक गतिविधियों से संबंधित आंदोलन की बात करें, या फिर ramgarh में ब्लॉक आधारित, ब्लॉक से संबंधित, जिले से संबंधित, थाना से संबंधित तमाम तरीके के पचासों से अधिक आंदोलन हैं जिनका मैंने नेतृत्व किया है। लंबी चौड़ी फैन फॉलोइंग है हमारी और उसका एकमात्र वजह यह है कि हमारा आंदोलन का और संघर्ष का पुराना इतिहास रहा है।
तो दादा, हम जहाँ तक देख पा रहे हैं कि झारखंड राज्य में ramgarh जिला ऐसा विधानसभा है जहाँ पे मतलब सबसे ज़्यादा वोट के नाम में खर्चा किया जाता है, तो आप अपने आप को उस लेवल में किस तरह से आंकते हैं?
इसी राजनीति की जो परंपरा चलती आ रही है, दूसरे विधानसभा में जब हम जाते हैं तो हमारी वहाँ पे एक इमेज है कि रामगढ़ विधानसभा एक बिकाऊ विधानसभा है, यहाँ पर पैसा फेंको और तमाशा देखो जैसा जुमला चलता है। यहाँ के नेताओं को भी आज तक यही समझ में आया है कि चुनाव में आना है तो ज़बरदस्त ज़बरदस्त टाइप से पैसा फेंको और पूरा वोट हासिल करो। लेकिन इस बार बतौर झारखंड पार्टी के प्रत्याशी संतोष कुमार महतो ने इन पैसा फेंको तमाशा देखो जैसे राजनीतिकों के को एक बड़ी चुनौती दी है। और रामगढ़ के किसी भी कोने पे आप पता करके देख लीजिए कि वहाँ पे झारखंड पार्टी का परचम फहरा रहा है और संतोष कुमार महतो के शिक्षा, स्वास्थ्य और रोजगार का जो नारा है वो नारा जो है गुंजायमान हो रहा है।
तो दादा, आप एक युवा हैं, तो आपको युवा लोग किस तरह से सपोर्ट कर रहा है?
देखिए, युवा ही समाज की तस्वीर होता है और युवा ही समाज की तकदीर बदल सकता है। युवाओं का, महिलाओं का, साथ ही साथ किसानों का, मजदूरों का और तमाम वर्ग के मेहनतकश लोगों का मुझे अपार समर्थन मिल रहा है। खास तौर पे युवा जो है हमारे लिए भूखे प्यासे चौबीसों घंटे चुनाव प्रचार में लगे हुए हैं। तो आप समझ सकते हैं कि हमारे प्रतिनिधित्व से युवाओं में एक उम्मीद जगी है कि रामगढ़ विधानसभा में अब राजनीति बदलने वाला है और सकारात्मक, विकासात्मक और रचनात्मक नीति निर्माण की राजनीति अब रामगढ़ विधानसभा में होगी। इसके लिए पूरा रामगढ़ विधानसभा मन बना रहा है।
तो दादा, आप इस साल यदि रामगढ़ विधानसभा से लीड कर जाते हैं तो आपका आगे क्या रहेगा रामगढ़ विधानसभा को लेकर?
देखिए, मैं चुनावी दंगल में उतरने से पहले से ही मैंने घोषणा कर चुका हूँ कि हमारा राजनीति में आने का कोई बहुत बड़ा मकसद नहीं था या बहुत बड़ी प्लानिंग नहीं थी, लेकिन जिस तरीके से झारखंड में और रामगढ़ में पॉलिटिकल वैक्यूम खड़ा हुआ है, एक योग्य प्रतिनिधियों का अकाल दिखता है, पोटेंशियल लीडरशिप का अकाल दिखता है, तब हमें मजबूरी में राजनीति में आना पड़ा है। और हम लोग इस बार निश्चित रूप से चुनाव जीतने वाले हैं और रामगढ़ जो उपचुनाव है वो पूरे झारखंड का जो मेंटेलिटी है, जो मनोदशा बदल रहा है, उसका प्रतिनिधित्व करता हुआ दिखाई देगा। और हम लोग एक मिसाल कायम करने वाले हैं कि अब झारखंड बदल रहा है, अब रामगढ़ बदल रहा है। चुनाव जीतने के बाद हमारी सबसे पहली प्राथमिकता होगी कि रामगढ़ के लोग प्राइमरी से लेकर पीएचडी तक की शिक्षा अपने ज़िले में रहकर हासिल करेंगे। साथ ही साथ छोटी बड़ी तमाम बीमारियों से संबंधित इलाज जो है, इनकी सेवाएं, स्वास्थ्य सेवाएं रामगढ़ जिला के लोग रामगढ़ से ही हासिल करेंगे। छोटी बड़ी 200 से ज़्यादा कंपनियां रामगढ़ में संचालित है। रामगढ़ के लोगों को रोजगार के लिए रांची, गुजरात, बेंगलोर जैसे अन्य जगहों पे जाना नहीं पड़ेगा। रोजगार हमारे रामगढ़ के लोग रामगढ़ में ही हासिल करेंगे। तो ये तीन प्रमुख मुद्दे और तीन प्रमुख प्राथमिकताएं चुनाव जीतने के बाद हमारी होंगी।
तो देख सकते हैं दादा से मिले आज इधर आए हुए थे तो इनका राय और प्रतिक्रिया काफ़ी अच्छा लगा। इनका कहना है कि युवा यदि हमारा साथ देते हैं और यदि हम इस बार रामगढ़ विधानसभा से जीत जाते हैं तो हम काफ़ी कुछ करेंगे युवाओं के लिए। कहा कि दादा और एक चीज़ हम पूछना चाहते हैं कि रामगढ़ जिला बने हुए आज इतना दिन होने को चला, लेकिन अभी तक आपको विकास नजर आ रहा है रामगढ़ जिला में?
देखिए, विकास रामगढ़ जिला के लिए वो कोरंज गाछ में बैठने वाला भूत है जो सिर्फ कथा कहानियों में दिखाई देता है, कोई देखा नहीं है, कोई महसूस नहीं किया है, कोई उसको छू नहीं सकता है। रामगढ़ ज़िले में भी विकास उसी भूत की तरह है। लोग विकास का ढोल तो पीटते हैं, लेकिन शिक्षा के मामले में हम पूरी तरीके से हजारीबाग, बोकारो और रांची के ऊपर निर्भर हैं। स्वास्थ्य सेवाओं के लिए रांची, हजारीबाग के ऊपर हम लोग डिपेंडेंट हैं।
सही बात, सही बात।
रोजगार के लिए यहाँ की शत प्रतिशत आबादी रांची, बेंगलोर और दूसरे शहरों पे पूरी तरह से डिपेंडेंट है। तो मैं ये समझ नहीं पाता हूँ कि इनके विकास का परिभाषा आखिर है क्या। जब शिक्षा के मामले में रामगढ़ जिला फिसड्डी है, जब स्वास्थ्य सेवाओं के मामले में रामगढ़ जिला पिछड़ा हुआ है, जब रोजगार के मामले में यहाँ बेरोजगारी चरम पे दिखाई देती है, तो इनके विकास की परिभाषा क्या है, इनके विकास का पैरामीटर क्या है, ये तो हमें समझ ही नहीं आता है।
तो दादा आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आप हमारे चैनल से जुड़े और आपने राय प्रतिक्रिया जो भी था आप हमारे दर्शकों के बीच शेयर किए। तो फिर ठीक है दादा।
साथ ही साथ मैं आपके चैनल से इस उपचुनाव में यह अपील करना चाहता हूं कि पूरे 80 विधानसभा की नज़रें रामगढ़ विधानसभा के इस उपचुनाव पे है। इस बार रामगढ़ की जनता बदलाव करे और पूरे झारखंड को एक सकारात्मक, विकासात्मक और रचनात्मक राजनीति का प्रतिनिधित्व देने के लिए प्रेरित करे, उन एक मिसाल कायम करे कि अगर शिक्षित लोग, योग्य लोग और नीयत के साफ लोग अगर राजनीति में आते हैं तो जनता किस तरीके से उन्हें अपने पलकों पे बिठाती है और जीत दिलाती है, इसकी एक मिसाल पेश करने का एक मौका हमारे पास है। इस मौका को चूकना नहीं है। तो मैं यह अपील करना चाहता हूं कि हमारे फेवर में ज़्यादा से ज़्यादा वोटिंग करें और इन परंपरागत राजनीतिक दलों को हराएं। जय झारखंड, जोहार झारखंड।
ठीक है दादा, जोहार झारखंड।